Proof stress proof stress होता क्या है? समझते हैं, जैसे कि हमारे पास Stress_strain curve लेते थे हम माइल्ड स्टील के लिए, तो वहाँ पे एक डेफिनेट यील्ड पॉइंट रहता था, डेफिनेट यील्ड पॉइंट। तो नॉन फेरस मेटल्स में जैसे कि हमारे पास अल्मोनियम है, सिल्वर है, कॉपर है, इन मेटल्स में हमारे पास एक डेफिनेट यील्ड पॉइंट नहीं रहता है। यहाँ पे जो Stress_strain curve आती है वो सीधा एक जैसे हम स्ट्रेस अप्लाई होता जाएगा वैसे ही उसके अंदर स्ट्रेन भी आता जाएगा, लेकिन एक उसमें कोई प्रॉपर रेट नहीं रहता है, वो कंटिन्यूसली वेरिंग करते हुए आपका कर्व आगे चलते जाता है। तो इसमें हमारे पास यील्ड पॉइंट को निकालना मुश्किल पड़ जाता है। तो इसके लिए हम दूसरा एक ऑफसेट मेथड यूज़ करते हैं। उस ऑफसेट मेथड के हिसाब से हमारे पास zero point two percent, zero point two percent आपका जो स्ट्रेन है वो from the line of proportionality, अगर ये लाइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, इस लाइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी से zero point two percent length wise आगे की तरफ स्ट्रेन की तरफ जहाँ पे आपका पॉइंट आएगा उस पॉइंट से लेके आपको लाइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी के हिसाब से पैरेलल लाइन लगाना है। वो लाइन जो आपका रहेगा जहाँ पे भी उस कर्व पे क्रॉस करेगा, जहाँ पे उस कर्व को इंटरसेक्ट करेगा, उस पॉइंट को हम बोलते हैं प्रूफ पॉइंट। और जो आपके पास उस पॉइंट पे जो स्ट्रेस रहता है, ये वाला स्ट्रेस जो रहता है, उस स्ट्रेस को हम बोलते हैं proof Stress. तो जहाँ पे भी हमारे पास, अ, proof stress is the stress at which the strain has departed 0.2% of the gauge length. 0.2% of the gauge length, 0.2% यहाँ से यहाँ तक है, 0.2% किसका, आपका जो स्ट्रेन इस, अ, मटेरियल के अंदर जो चेंज आया, मैं स्ट्रेन आया जो, उस स्ट्रेन का 0.2% की जो लेंथ है वहाँ तक आपके पास जो पॉइंट आएगा उस पॉइंट से आपकी लाइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी के पैरेलल एक लाइन लगाओगे और वो लाइन जहाँ पे आपके इंटरसेक्ट करेगी कर्व पे, उस कर्व पे जो पॉइंट होगा वो प्रूफ पॉइंट होता है और उस पॉइंट पे जो स्ट्रेस होता है उस स्ट्रेस को हम बोलते हैं proof Stress बोलते हैं उस पॉइंट पे। I think आपको ये समझ आ गई। ये तो खाली नॉन फेरस मेटल्स के लिए ही रहता है। जो आपके पास फेरस मेटल्स है लाइक माइल्ड स्टील, तो उसके लिए आपके पास एक डेफिनेट यील्ड पॉइंट रहता है, लेकिन in case of non ferrous metals materials उसमें आपके पास डेफिनेट यील्ड पॉइंट नहीं होता है। तो वहाँ पे ये मेथड यूज़ करके हम यील्ड पॉइंट को निकालने की कोशिश करते हैं और उसी पॉइंट को हम बोलते हैं आपका proof Stress. I think आपको समझ आ गया होगा ये।